Hello guys, welcome to study short चाइना ताइवान के पास लगातार मिसाइल अटेक कर रहा है ताइवान को चाइना ने चारोत रख से घेर रखा है और military exercise कर रहा है चाइना ने ताइवान के 6 मुख बंदरगा को ब्लोग कर रखा है जहां से ताइवान बरी मत्रा में एक्सपोर्ट करता है तो आज हम लोग डिसकस करेंगे कि ताइवान चाइना के आकरामक रुख को लेकर क्या strategy अपना रहा है यूए से ताइवान को किस तरह मदद कर सकता है यूए से स्पीकर नैंसी पेलोसी के ताइवान विजिट के समय ही चाइना ने एह ऐलान कर दिया था कि वह ताइवान के नजदी के जुद्धा व्यास करेगा चाइना इस जुद्धा व्यास में बरी संख्या में फाइटर जेट और मिसाइल सका यूज कर रहा है चाइनेज फाइटर जिट ताइवान के एर स्पेस का उलंगन कर रहे हैं जिस एरिया में चाइना जुद्धा व्यास कर रहा है वह ताइवान में लेंड से मातर 20 किलोमीटर की दूरी पर है चाइना ने ताइवान के समुद्री रास्तों को ब्लोग करने के लिए जे-20, जे-11 फाइटर जिट, एच-6 बॉमबर्स और दो डिश्ट्रॉयर को ताइवान के नतीक तैनात कर रखा है चाइना इस कदर बुकलाया हुआ है कि उसने कई वैलेस्टिक मिसाइल जापान की इलाके में फायर कर दिये चाइना ताइवान के आज़ पास BF-15 मिसाइल का पड़ियोग कर रहा है BF-15 सोट रेंज वाली वैलेस्टिक मिसाइल है इसका यह उज़ चाइना 1990 से कर रहा है चाइना के पास इस स्रीज की 1000 मिसाइले मौजूद है चाइना जिस इंटेंसिटी के साथ मिसाइल अटैक कर रहा है उससे अन उरोपिये देशों ने नराजी जाहिर की है और अमेरिका ने चीन के राजदूत को तलब किया है ताइवान ने चाइना के खतरे को देखते हुए अपने एर डिफेंस सिस्टम को अलर्ट पर रखा है और कहा है कि वह किसी भी कीमत पर चाइना के सामने नहीं जुकेगा ताइवान में पहले से ही किसी भी संभावित जुद्ध का सामना करने के लिए तैयारियां की जा रही है ताइवान चाइना के सामने बहुत छोटा कंटरी है मिलिटरी छमताओं के मामले में भी ताइवान चाइना के सामने कहीं नहीं टिकता है इसलिए ताइवान अपने आपको डिफेंड करने के लिए डिफेंसिव तरीके पर जोड़ दे रहा है इसके तहत ताइवान ने बड़े पैमाने पर कंधे पर रखकर फायर किये जाने वाले मिसाइल जिसे जैविलिन और एस्टिंगर मिसाइल कहा जाता है बरी मातरा में परचेज किया है इसके माध्यम से गुरिल्ला वार की तरज पर चाइना के फायर जेट, हेलिकॉप्टर और मिसाइल्स को निसाना बनाया जाएगा अगर चीन की सेना ताइवान में घुसने की कोशिस करती है तो उसके लिए काफी मुस्किल होगा क्योंकि कोई भी एरक्राफ्ट, एस्टिंगर और जैविलिन मिसाइलों से बच नहीं सकता ताइवान पहारी एरिया है और सहरी वातावरन भी ताइवान में काफी जागा है सहर में किसी भी सेना द्वारा सक्सेस्फुली अटेक कर पाना काफी मुस्किल होता है ताइवान को पहारों का भी एडवांटेज मिलेगा पहारों से गुजरते फाइटर जेट और हेलिकॉप्टर आसानी से दिख जाते हैं लेकिन फाइटर जेट से पहारों पर चुपाए गए हंतियार नहीं दिख पाते चाइना की इन हरकतों को देखते हुए अमेरिका ने भी अपने दूसरे सबसे बड़े एरक्राफ्ट केरियर E.S.S. रोनाल्ड रीगन को ताइवान के पास तैनात कर रखा है इवेसे के पास इस तरह के टोटल दस एयरक्राफ्ट केरियर हैं जिसमें से रोनाल्ड रिगन सबसे नया है 2003 में इसे इवेस नेवी में इंडक्ट किया गया था तब से यह अमेरिका के 7th फिलीट का सबसे परमुख जंगी जहाज है इस पर 90 फाइटर जेट्स और हेलिकॉप्टर तैनाथ हो सकते हैं इस एयरक्राफ्ट केरियर पर अत्याधूनिक इलेक्ट्रोनिक वार्फियर सिस्टम लगा है जो दुस्मन के टर्पीडो के आने की गती और समय को पहले ही बता देता है इस पर अमेरिका के सबसे एडवांस फाइटर जेट F-35 और F-18 तैनाथ है चाइना और तैवान के बीच यह तनाव 30 बरसों के अपने उचितम अस्तर पर है इस जुद्धाव्यास के समाप्त होने के बाद ही तनाव कम होने की संभावना है तो यह है इस वीडियो का इंड़ासा करते हैं आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक करें सेर करें और हमारे चैनल एस्टडी श्वार्ट को सबस्क्राइब करें थैंक्स टू अल अफ्यू